नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका DailyCurrentAffairs चैनल पर। आज हम बात करेंगे 25 से 30 अगस्त 2022 के Current Affairs के बारे में। मुख्य निर्वाचन अधिकारी कौन है राजस्थान के? श्री प्रवीण गुप्ता। प्रदेश में प्रत्येक व्यक्ति तक रोजगार के अवसर पहुंचाने के लिए मुख्यमंत्री श्री अशोक गहलोत ने मंगलवार को इंदिरा गांधी शहरी रोजगार गारंटी योजना की शुरुआत 9 सितंबर 2022 से करने की घोषणा की। तो इसके अंदर कितने दिन का रोजगार प्रदान किया जाएगा? 100 दिन का। शुरू कब होगी? 9 सितंबर 2022 से। राजस्थान लघु उद्योग निगम के अध्यक्ष कौन है? श्री राजीव अरोड़ा। मुख्यमंत्री ने मंगलवार को जोधपुर में पद्मश्री कैलाश सांखला के स्मृति में वन विभाग की ओर से आयोजित तिहत्तरवें राज्य स्तरीय वन महोत्सव का शुभारंभ किया। इस मौके पर पौधारोपण किया और स्मृति वन में 5 करोड़ रुपए की लागत से बनने वाले बोटनिकल गार्डन एवं 2 करोड़ रुपए की लागत से स्थापित होने वाली लव कुश वाटिका का शिलान्यास किया। प्रदेश के 4 चिकित्सा महाविद्यालयों में स्थापित होगी फिंगरप्रिंट लैब। इस हेतु मुख्यमंत्री ने कुल 23 करोड़ 40 लाख रुपए की मंजूरी प्रदान की है। ये 4 प्रदेश कौन से होंगे? जयपुर, जोधपुर, कोटा और उदयपुर में। राजस्थान में खेलों के महाकुंभ के रूप में राष्ट्रीय खेल दिवस पर पहली बार आयोजित राजीव गांधी ग्रामीण ओलंपिक 2022 का राज्य स्तरीय शुभारंभ जोधपुर से हुआ। लूणी पंचायत समिति के अंतर्गत पालगांव के पशु मेला मैदान में इस हेतु भव्य समारोह का आयोजन हुआ। तो राष्ट्रीय खेल दिवस कब मनाया जाता है? 29 अगस्त को। किसकी याद में? मेजर ध्यानचंद की याद में। राजीव गांधी ग्रामीण ओलंपिक खेल 29 अगस्त से 5 अक्टूबर 2022 तक आयोजित किया जाएगा। 6 खेल इसके अंदर खेले जाएंगे। लगभग 30 लाख खिलाड़ी व 2 लाख से ज़्यादा टीमें इसमें भाग लेंगी। मुख्यमंत्री श्री अशोक गहलोत ने भादवा दूजी मसूरिया स्थित बाबा रामदेव मंदिर पहुंचकर दर्शन किए। मसूरिया कहाँ पर स्थित है? जोधपुर। राजस्थान के प्रधान मुख्य वन संरक्षक डॉक्टर दीप नारायण पांडे की बेस्ट सेलर पुस्तक घर से वन तक का विमोचन रविवार को उदयपुर में हुआ। तो घर से वन तक पुस्तक किसकी है? डॉक्टर दीप नारायण पांडे की। विदेशी पर्यटकों के बीच प्रसिद्ध पैलेस ऑन व्हील्स फिर से शुरू होगी। इस ट्रेन को 2022-23 से भारतीय रेलवे की भारत गौरव ट्रेन पॉलिसी के अंतर्गत संचालित एवं रख रखाव मॉडल पर संचालित किया जाएगा। इससे राजस्थान पर्यटन विकास निगम को प्रतिवर्ष एक निश्चित राजस्व प्राप्त होगा।
सूचना एवं प्रौद्योगिकी आयुक्त श्री आशीष गुप्ता ने कहा, डिजिटल माध्यम से योजनाओं की सर्विस डिलीवरी में राजस्थान देश में अग्रणी राज्य बन गया है। राज्य में पिचासी हजार ई मित्र एवं पंद्रह हजार ई मित्र प्लस सहित कुल एक लाख ई मित्र संचालित हैं, जबकि देश में यह आंकड़ा तीन लाख है। ऐसे में राजस्थान में पूरे देश के एक तिहाई ई मित्र का संचालन हो रहा है। तो ई मित्र में राजस्थान का कौन सा स्थान रहा है? प्रथम स्थान। मुख्यमंत्री श्री अशोक गहलोत ने राजस्थान पर्यटन विकास निगम के छह होटलों में जीर्णोद्धार के लिए 10 करोड़ रुपए से अधिक की स्वीकृति प्रदान की है। तो आरटीडीसी के छह होटल कौन से हैं ये याद रखना, कहाँ पर हैं? गणगौर होटल कहाँ पर है? जयपुर में। खादिम होटल कहाँ पर है? अजमेर में। कजरी होटल कहाँ पर है? उदयपुर में। शिखर माउंट कहाँ पर स्थित है? सिरोही के आबू में। फॉरेस्ट लॉज कहाँ पर स्थित है? भरतपुर में। टाइगर डेन होटल कहाँ पर स्थित है? सरिस्का अलवर में। टीएसपी क्षेत्र के पाँच जिलों में पूर्व में लागू इंदिरा गांधी मातृत्व पोषण योजना, कौन सी? इंदिरा गांधी मातृत्व पोषण योजना का दायरा बढ़ाकर अब सभी जिलों में लागू कर दी गई है। कब से? एक अप्रैल 2022 से। इसके अंतर्गत क्या होता है? दूसरे बच्चे के जन्म पर कुल छह हजार रुपये की राशि प्रदान की जाती है, जो पाँच किस्तों में उपलब्ध करवाई जाती है। महिला समानता दिवस कब मनाया जाता है? 26 अगस्त को। महिला समानता दिवस पर आयोजित कार्यक्रम में उड़ान योजना के द्वितीय चरण का शुभारंभ किया गया। तो उड़ान योजना के द्वितीय चरण का शुभारंभ कब किया गया? 26 अगस्त 2022 को, जिसमें एक करोड़ पैंतालीस लाख किशोरियों एवं महिलाओं के लिए 600 करोड़ रुपए का प्रावधान किया गया। इस योजना के प्रथम चरण से उनतीस लाख किशोरी और महिलाएँ लाभान्वित हुई। उड़ान योजना का संबंध किससे है? सैनिटरी नैपकिन के वितरण से। महिला समानता दिवस 26 अगस्त 2022। आपकी बेटी योजना, योजना के तहत पचपन हजार आठ सौ बत्तीस बालिकाओं को ग्यारह पॉइंट जीरो नौ करोड़ रुपए की प्रोत्साहन राशि प्रदान की जाएगी। पात्र कौन है इसके अंदर? गरीबी रेखा से नीचे जीवन यापन करने वाले परिवारों की बालिकाएँ जिनके माता-पिता दोनों अथवा एक का निधन हो गया हो, राजकीय विद्यालय में कक्षा एक से बारह तक अध्ययनरत हों। राजस्थान में पहली बार 2 से 6 जनवरी 2020 को राज्य खेल का आयोजन किया गया था। 18 खेलों में लगभग 8000 खिलाड़ियों ने भाग लिया था। राजस्थान हस्तशिल्प नीति 2022 जारी।
मुख्यमंत्री work from home job work योजना और पोर्टल शुरू। महिला उद्यमियों एवं स्वयं सहायता समूहों द्वारा तैयार स्थानीय हथकरघा एवं अन्य कलात्मक उत्पादों के दुनिया भर में ऑनलाइन विक्रय के लिए राजीविका ने अमेजोन के साथ एमओयू यानी समझौता पत्र पर हस्ताक्षर किए हैं। इससे पंद्रह हजार से अधिक महिला उद्यमियों और स्वयं सहायता समूहों को ऑनलाइन मार्केट प्लेस पर सूचीबद्ध किया जाएगा और अमेजोन के लाखों ग्राहकों को उपलब्ध करवाया जाएगा। राजस्थान महिला निधि, अशोक गहलोत ने इसकी स्थापना करने की घोषणा राज्य बजट 2022-23 में की थी। तेलंगाना के बाद राजस्थान भारत का दूसरा राज्य है जहां महिला निधि की स्थापना की गई है। योजना के तहत चालीस हजार रुपये तक के ऋण 48 घंटे में और चालीस हजार रुपये से अधिक के ऋण पंद्रह दिवस की समय सीमा में आवेदित सदस्य के बैंक खाते में जमा हो जाएँगे। वर्तमान में राज्य के 33 जिलों में 2.7 लाख स्वयं सहायता समूहों का गठन किया जा चुका है, जिसमें 30 लाख परिवार जुड़े हुए हैं। इस वर्ष पचास हजार समूहों का गठन किया जाना है, जिसमें 6 लाख परिवार जुड़ेंगे। कुल 36 लाख परिवारों को चरणबद्ध तरीके से महिला निधि से लाभ मिलेगा। श्री गहलोत ने छह जिलों के तीन सौ छियासी स्वयं सहायता समूहों की सदस्यों को एक पॉइंट चार दो करोड़ रुपए की राशि महिला निधि से ऋण के रूप में प्रदान की। सामुदायिक स्तर पर विशिष्ट कार्य करने के लिए राजीविका कम्युनिटी कैडर की आठ महिलाओं को पुरस्कृत भी किया। राज्य की नई महिला नीति कब लागू की गई? 2021 में। स्मार्ट पेयजल आपूर्ति के लिए राजस्थान को अवार्ड प्रदान किया गया है। तीसरे डिजिटेक कॉन्क्लेव 2022 में। जलदाय मंत्री डॉक्टर महेश जोशी ने यह अवार्ड ग्रहण किया। महिला निधि लोकार्पण कब किया गया? 26 अगस्त को। 26 अगस्त को किस दिवस के रूप में मनाया जाता है? महिला समानता दिवस के रूप में। लोकार्पण किसने किया? मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने। घोषणा कब की गई? 2022-23 बजट में। किसके लिए इसकी शुरुआत की गई? महिलाओं की सामाजिक और आर्थिक उन्नति के लिए। महिला निधि का संचालन किसके द्वारा किया जाएगा? राजीविका द्वारा। किसके सहयोग से यह शुरू की गई? महिला निधि तेलंगाना के सहयोग से। योजना के तहत कितने रुपए का ऋण 48 घंटे में प्रदान किया जाएगा? चालीस हजार रुपये का। वह चालीस हजार रुपये से अधिक का ऋण पंद्रह दिवस में। किसमें भेजा जाएगा? सीधा बैंक खाते में। सर्वप्रथम कितने जिलों में शुरुआत? छह जिलों में। कौन कौन से? जोधपुर, करौली, अलवर, कोटा, डूंगरपुर, राजसमंद में। महिला समानता दिवस पर राज्य स्तरीय कार्यक्रम कहाँ पर किया गया? जेईसीसी सीतापुरा, जयपुर में। राजस्थान महिला निधि की स्थापना करने वाला कौन सा राज्य है देश में? सेकंड। पहला तेलंगाना। राजीविका की ब्रांड एम्बेसडर रूमा देवी। महिला एवं बाल कल्याण विकास मंत्री ममता भूपेश। राजस्थान मुख्य सचिव कौन है? उषा शर्मा। मजदूर किसान शक्ति संगठन के फाउंडर अरुणा रॉय। तो आप नीचे कमेंट में बताइए रूमा देवी का संबंध किस क्षेत्र से है? बालिका दूरस्थ शिक्षा योजना घोषणा 2022-23 के बजट में किस उद्देश्य हेतु की गई? इसके माध्यम से राजस्थान की बालिकाओं व महिलाओं को उच्च शिक्षा के लिए संस्थाओं की फीस का पुनर्भरण राज्य सरकार करेगी। योजना के तहत प्रति वर्ष छत्तीस हजार तीन सौ बालिकाओं व महिलाओं को लाभान्वित किया जाएगा। बजट कितने रुपए का स्वीकृत किया गया? चौदह पॉइंट आठ तीन करोड़ रुपए का। इसके तहत राज्य सरकार द्वारा अनुदानित विश्वविद्यालय, राजकीय संस्थान और वर्धमान महावीर खुला विश्वविद्यालय कोटा के द्वारा अध्ययन उपलब्ध करवाया जाएगा। योजना के तहत सीटों की संख्या स्नातक हेतु सोलह हजार, स्नातकोत्तर हेतु तिरपन सौ, डिप्लोमा हेतु दस हजार, पीजी डिप्लोमा हेतु तीन हजार, सर्टिफिकेट हेतु दो हजार। विभिन्न कारणों से नियमित रूप से महाविद्यालय व विश्वविद्यालय नहीं जाने वाली बालिकाओं व महिलाओं को योजना से जोड़ा जाएगा। उद्योग विभाग द्वारा एमनेस्टी स्कीम 2021 की अवधि को कब तक के लिए बढ़ाया गया है? 31 मार्च 2023 तक के लिए। अंतर्राष्ट्रीय ऊंट उत्सव 2023 का आयोजन कब किया जाएगा? 14 से 15 जनवरी 2023 को बीकानेर में। इंटरनेशनल पेंटिंग कैंप सर्जना 22 का आयोजन कहाँ किया गया? जयपुर में। कहाँ पर? पूर्णिमा यूनिवर्सिटी में। राजस्थान की सबसे लंबी जिप लाइन किस तीर्थ स्थल पर शुरू की जा रही है? नीलकंठ महादेव तीर्थ स्थल अजमेर में।
नौवीं राज्य सीनियर कोरक बॉल प्रतियोगिता का आयोजन कहाँ किया गया? जयपुर में। हाल ही में पंडित जवाहरलाल नेहरू बाल साहित्य अकादमी का अध्यक्ष किसे बनाया गया? इकराम राजस्थानी को। हाल ही में राष्ट्रीय खेल दिवस कब मनाया गया? उनतीस अगस्त को। किसकी याद में? मेजर ध्यानचंद की याद में। मेजर ध्यानचंद को क्या कहा जाता है? हॉकी का जादूगर। हाल ही में मिसेज राजस्थान 2022 का खिताब किसने जीता? ज्योति सिंह, जो जयपुर के हैं उन्होंने। राजीव गांधी ग्रामीण ओलंपिक खेलों का राज्य स्तरीय शुभारंभ समारोह कहाँ आयोजित किया गया? ग्राम पंचायत पाल में। और पंचायत समिति कौन सी है? लूणी। और कौन से ज़िले में? जोधपुर में। किसके द्वारा शुभारंभ किया गया? सीएम अशोक गहलोत के द्वारा। जयपुर मैराथन के चौदहवें संस्करण का आयोजन कब किया जाएगा? पाँच फरवरी 2023 को। दिल्ली में आयोजित डिजिटेक कॉन्क्लेव के दौरान राजस्थान सरकार की किस परियोजना को अवार्ड प्रदान किया गया है? ई मित्र परियोजना। जॉर्डन के ओमान में हुए अंतर्राष्ट्रीय अंडर 15 टेबल टेनिस प्रतियोगिता में राजस्थान की किस खिलाड़ी ने कांस्य पदक जीता? काव्या भट्ट। कहाँ की है ये? बांसवाड़ा की। हाल ही में राजस्थान संस्कृत अकादमी का अध्यक्ष किसे बनाया गया? सरोज कोचर को। राजस्थान का बेस्ट क्रिकेटर का उनतीसवां मथुरा दास माथुर अवार्ड किसे दिया जाएगा? सीनियर वर्ग में अनिकेत चौधरी को और जूनियर वर्ग में अनिरुद्ध सिंह को, सब जूनियर में रोहन राजभर को। राजस्थान सिविल सेवा अपील अधिकरण की स्थायी पीठ कहाँ स्थापित होगी? जोधपुर में। डिजिटल माध्यम से योजनाओं की सर्विस डिलीवरी में देश का कौन सा राज्य अव्वल है? राजस्थान। हाल ही में राजस्थान संगीत नाटक अकादमी का अध्यक्ष किसे बनाया गया? बिनाका बालू को। राजीव गांधी ग्रामीण ओलंपिक खेलों के पहले दिन किन खेलों का आयोजन होगा? उनतीस अगस्त को पहले दिन कबड्डी व खो खो का, बाद में तीस अगस्त को शूटिंग बॉल क्रिकेट का, इकतीस अगस्त को हॉकी व वॉलीबॉल का। राजस्थानी भाषा का साहित्य अकादमी युवा पुरस्कार 2022 किसे दिया जाएगा? आशीष पुरोहित को। कहाँ के हैं ये? हनुमानगढ़ को। कविता संग्रह एनान। राजस्थान के किन दुर्गों को best destination in India silver outlook travel award 2022 प्राप्त हुआ है? कुंभलगढ़ व चित्तौड़गढ़ को। 26 अगस्त को मनाए गए महिला समानता दिवस की थीम क्या रखी गई है? Celebrating women's right to vote. शिक्षा एवं गौ सेवा के क्षेत्र में दिए जाने वाला स्वामी ब्रह्मानंद पुरस्कार 2022 किसे प्रदान किया जाएगा? भादरिया महाराज को। हाल ही में उड़ान योजना के दूसरे चरण का शुभारंभ कब किया गया? 26 अगस्त 2022 को। एचपीसीएल ने गोबर से संपीड़ित अपने पहले बायोमास परियोजना की शुरुआत कहाँ की है? सांचौर जालोर में।
हाल ही में राजस्थान के किस व्यक्ति को सर्वश्रेष्ठ राष्ट्रीय एथलेटिक्स पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? हर्षवर्धन सिंह को। ये कहाँ से हैं? डूंगरपुर से। राजस्थानी बाल साहित्य पुरस्कार से किसे सम्मानित किया जाएगा? विश्वामित्र दाधीच को। कहाँ से हैं? कोटा से। बाल पोथी माछल्यारा आंसू का चयन। राष्ट्रीय शिक्षक सम्मान के लिए राजस्थान के किन शिक्षकों का चयन किया गया? बीकानेर के सुनीता गुलाटी को और उदयपुर के दुर्गाराम मुवाल को। तो सुनीता गुलाटी और दुर्गाराम मुवाल। भारत में निर्मित पहला कृषि ड्रोन कौन सा है जिसका प्रदर्शन राजस्थान डिजी फेस्ट 2022 में किया गया? विसरोन। इकहत्तरवीं राज्य स्तरीय तैराकी प्रतियोगिता में चैंपियन कौन बना है? जयपुर। व्यक्तिगत चैंपियन युग चेलानी, ये पुरुष में है, और महिला में फिरदौस क्याम खानी। वर्ष 2022 का घासीराम वर्मा साहित्य पुरस्कार किसे प्रदान किया गया? विनोद पदरज को, जो कहाँ से हैं? सवाई माधोपुर से। राजस्थान में बालिका उच्च शिक्षा प्रोत्साहन के लिए किस योजना को शुरू किया गया? बालिका दूरस्थ शिक्षा योजना। आज़ादी के पचहत्तरवें वर्ष के उपलक्ष्य में राजस्थान सरकार द्वारा राजस्थान के थिएटर्स में निःशुल्क प्रदर्शन किस फिल्म का किया जा रहा है? गांधी का। चौबीस अगस्त से एक सितंबर तक। निर्देशक कौन है? Richard Attenborough. तो आज के Current Affairs में इतना ही। बने रहिए DailyCurrentAffairs के साथ। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।